पहला स्टेप लॉग इन करके अप्लिकेशन शुरू करना है आईए देखें कि हम एनलाइज सेक्षन में क्या सीख सकते हैं सबसे पहले आपको ट्रेक सेक्षन से एनलाइज सेक्षन में जाना होगा अब हम फ्लीट रिपोर्ट्स पर जाएंगे फ्लीट रिपोर्ट में 7 तरह की रिपोर्ट देखी जा सकती है जो है 24 घंटे फ्लीट रिपोर्ट, वेहिकल डिवाइस ट्रैकर, मंथली रिपोर्ट, फ्यूल कंजम्शन, वेहिकल यूसेज, ड्राइविंग बेहवियर और आडिलिंग डुरेशन वर्सिस फ्यूल लॉस आएज जानते हैं 24 घंटे फ्लीट रिपोर्ट के बारे में इस सेक्शन में हम वहतारिक सेट कर सकते हैं, जिसके लिए हम पिछले 24 घंटों की रिपोर्ट देखना चाहते हैं उसके बाद ग्राहक, रजिस्ट्रेशन नमबर, विन, स्टार्ट लोकेशन, हार्श एक्सलरेशन, हार्श ब्रेकिंग, रैश टर्निंग, निश्क्रिय अवध ही, कॉस्टिंग अवध ही, स्टॉपेज डुरेशन, इंधन की खपत, दूरी, फ्यूल एफिशेंसी और एन ल नमबर या रजिस्ट्रेशन नमबर को पसंद करना है, फिर चैसिस नमबर पसंद करना होगा, और फिर यदि आपने ब्रांचिस को बरकरार रखा है, तो आप विशिष्ट शाखा ब्रांच को पसंद कर सकते हैं, अन्यथा आप आल पर क्लिक कर सकते हैं, फिर आपको वह फ् तारिक को पसंद करना होगा जिस दिन आप वाहन को ट्रेक करना चाहते हैं। अब हम यहाँ पसंदीदा विशेश्ट चैसिस को ट्रेक कर सकते हैं। और अब हम ओडोमीटर, स्पीड, इगनिशन, फ्यूल, एड्रेस और रिपोर्टेट टाइम के लिए 30 मिनिट के फ्रिक्वंसी इंटरवल्स को देख सकते हैं। आपके पसंदीदा दिन के लिए रिपोर्ट किये गए समय में आपको 30 मिनिट का फर्क दिखाई दे सकता है। आइए जानते हैं मन्थली रिपोर्ट के बारे में। इस सेक्शन में सब से पहले हमें विन नमबर या रजिस्ट्रेशन नमबर को पसंद करना होगा। फिर चैसिस को चुनना होगा। फिर यदि आपने ब्रांचिस का रख रखाव किया है तो आप एक विशिष्ट ब्रांच चुन सकते हैं अन्य था आप आप आल पर क्लिक कर सकते हैं। आगे आपको उस महिने को पसंद करना होगा जिसके लिए आप रिपोर्ट देखना चाहते हैं और अप्लाई पर क्लिक करें। यहां आप उस विशिष वाहन के लिए पसंद किये हुए महिने की जानकारी बढ़ते क्रम में देख सकते हैं। जैसे एक जनवरी की विशिष चैसिस नंबर, instances of harsh acceleration, harsh braking, rash turning, idling duration, costing duration, stoppage duration, इंधन की खपत, दूरी, fuel efficiency और end location के उदाहरण। आए जानते हैं fuel consumption के बारे में। इस section में आप एक पसंदीदा विशिष अवधी के लिए fuel efficiency के बारे में जान सकते हैं। आप एक घंटे जैसे छोटे समय को भी चुन सकते हैं या आप पूरे महिने के डेटा को चुन सकते हैं। एक बार जब आब एक अवधी या महिने को चुनते हैं और apply पर क्लिक करते हैं तो आप अपने पूरे fleet के लिए कुल इंधन खपत, तय की गई दूरी और fuel efficiency इस प्रकार देखेंगे। यदि branch को पसंद करते हैं तो आप branch wise data देख सकते हैं। आए जानते हैं vehicle usage के बारे में। इस section में आप वर्तमान odometer reading और वाहन का अंतिम बार उपयोग कब हुआ था जान सकते हैं। उदाहरण के लिए यहां आप देख सकते हैं कि वाहन 14 December से उपयोग में नहीं है। harsh breaking, rash turning, निश्क्रिय अवध ही, costing duration और stoppage duration को देख सकते हैं। आईए idling duration versus fuel loss के बारे में जाने। इस section में आप उस विशेश chassis और आपके द्वारा चुनी गई अवध ही के कारण total idle time और fuel loss का विवरण देख सकते हैं। इस report को Excel और PDF format में download किया जा सकता है। इसी तरह fleet report column में अन्य सभी report इसी तरह download की जा सकती है। आईए जाने fleet trends के बारे में। Fleet trends section में 7 तरह के trend होते हैं। fuel versus odometer trends, fuel trends, speed trends, odometer trends, ignition trends, charging history trends और idling duration versus fuel loss। आईए जाने fuel versus odometer trends के बारे में। सबसे पहले आपको win number या registration number को चुनना होगा। फिर chassis number को चुनना होगा। उसके बाद यदि आपके पास branches हैं तो आप विशिष्ट branch को चुन सकते हैं। अन्यथा आप all पर क्लिक कर सकते हैं। आपके पास एक दिन, तीन दिन, साथ दिन या कोई भी अवधी चुनने का विकल्ब है। एक बार जब आप operating अवधी का चुन करते हैं और apply पर क्लिक करते हैं तो fuel versus odometer graph दिखाई देगा। graph के नीचे दिखाई गए data points दस मिनिट के औसत हैं। आप देख सकते हैं कि यहां fuel धीरे-धीरे कम हो रहा है। जबकि यहां यह अचानक बढ़ गया। जो दर्शाता है कि यहां इंधन भरा गया था। आईए जानते हैं fuel trends के बारे में। पहले win number या registration number चुने, फिर chasis number चुने। फिर यदि आपने branches का रखरखाव किया है तो आप एक विशिष्ट branch का chain कर सकते हैं। अन्यथा आप all पर click कर सकते हैं। आप इस section में अधिकतम 7 दिनों की अवधी को पसंद कर सकते हैं। एक बार जब आप एक कारेकाल चुन लेते हैं तो आप fuel versus time का graph देख सकते हैं। आप देख सकते हैं कि यहां fuel धीरे-धीरे कम हो रहा है जबकि यहां यह अचानक बढ़ गया। जो दर्शाता है कि यहां fuel भरा गया था। आईए जानते हैं speed trends के बारे में। speed trends दिखाता है कि समय के साथ किसी विशेश वहन की गती कैसे बदलती है। odometer trend में आप odometer versus time का graph देख सकते हैं। इस section में आप देखते हैं कि आपके वहन का odometer धीरे-धीरे कैसे बढ़ रहा है। ignition trend में आप देख सकते हैं कि आपका वहन कब चालू या बंद था। idling duration versus fuel loss में आप उस विशेश chassis के लिए कुल निश्क्रिय मिंटों और उसके कारण fuel loss का विवरण और पसंदीदा अवधी को graph के रूप में देख सकते हैं। आए fleet insights के बारे में जाने। इस section में आप मासिक fleet insights प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलाबा trip analysis ड्रैवर के विवहार के एकिकरत उदाहरन दिखाता है। जैसे harsh acceleration, harsh braking, rash turning, idling, cost और stoppage। Vehicle fleet details में आप देख सकते हैं कि कितने वाहन fleet से connected हैं, कितने fleet से connected नहीं हैं और कितने जूडे हुए हैं। यदि आपने driver master में driverों की सूची दर्ज की है, तो आप इसे यहां देख सकते हैं। आप यह भी देख सकते हैं कि कितने सूची बद्ध driver ट्रिप पर हैं, कितने उपलब्ध हैं, और कितने छुटी पर हैं। सबता, कितने में लगुटी झुटी यहां वरीघे यह बआऌत। चाहँ चाहँ काई